हेलो एवरीवन, जय हिंद। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, आज इस क्लास में Allahabad High Court R O A R O की जो वैकेंसी आने वाली है। फ्रेंड्स, यहाँ से आज पहली क्लास स्टार्ट होती है, क्योंकि हमने बोला था कि इसकी Topic wise क्लास स्टार्ट होगी, तो आज की पहली क्लास है यूपी स्पेशल। आप सभी को पता है कि यूपी स्पेशल क्लास स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बेसिक बता देते हैं कि कैसे क्लास चलेगी, ठीक है। तो आज यूपी स्पेशल हमने स्टार्ट किया है, तो आज की पहली क्लास है। आप सभी को पता है कि यूपी स्पेशल से कम से कम पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन आएँगे, क्योंकि लास्ट ईयर जो पूछे गए थे लगभग तेरह से चौदह क्वेश्चन पूछे गए थे, और इसके पहले बारह से तेरह क्वेश्चन, यानी आप देखेंगे कि हर साल जो है यूपी स्पेशल का क्वेश्चन बढ़ता चला जा रहा है। तो हम लोग सत्रह से अठारह क्वेश्चन मान के चलते हैं। तो अभी से Topic wise स्टार्ट करेंगे और एक एक, क्योंकि इसमें लगभग बारह चैप्टर हैं। बारह चैप्टर का मतलब हो गया जो Allahabad High Court R O R O की वैकेंसी, इसमें बारह सेगमेंट में इसको बांटा गया है। इसके पहले मैंने सिलेबस बता दिया है कैसे क्या है, तो आज इसका पहला सेगमेंट हम उठा रहे हैं यूपी स्पेशल। अब यूपी स्पेशल हम सात से आठ दिन में कवर कर देंगे और इसका Allahabad High Court R O R O का अलग से प्लेलिस्ट बना देंगे। आप इसको बार बार देखते हैं तो आपका यहाँ से सत्रह से अट्ठारह क्वेश्चन कवर हो जाएगा, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं होगी। विश्वास मानिए, आपको Allahabad High Court में काफी ज्यादा फायदा होने वाला है इस वीडियो से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो आज का पहला प्रश्न यहाँ पर, मतलब कि पहला टॉपिक है जलवायु एवं मिट्टी, और कृषि से रिलेटेड है, और उसमें मेंशन भी किया है कृषि से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो यहाँ Allahabad High Court की बिल्कुल निःशुल्क क्लास चलाई जा रही है और पीडीएफ भी बिल्कुल फ्री में मिलेगा आपको। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। जैसे ही वीडियो एंड होगा थोड़ी देर बाद आपको पीडीएफ इसका मिल जाएगा, आप इजीली रिवाइज कर सकते हैं, चाहे तो प्रिंट आउट भी करा सकते हैं, बिल्कुल एचडी क्वालिटी में है, ठीक है। तो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैप के माध्यम से पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जलवायु एवं मिट्टी। अब यहाँ पर उत्तर प्रदेश वर्षा का वितरण, अब वर्षा का वितरण कैसे कैसे किया गया है इसके विषय में यहाँ पर हम पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश का मैप है और यहाँ पर जो है ये मध्यम वर्षा होती है, ठीक है, यहाँ पर मध्यम वर्षा होती है। वैसे मैप वगैरह से पढ़ने पर क्या होगा कि आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। जैसे एग्जाम में अगर मैप भी दे दिया, अगर पूछेगा कि मध्यम वर्षा का स्थान बताइए तो मध्यम वर्षा आपका ए रहेगा।
बीच में क्या रहेगा? बीच में निम्न वर्षा रहेगी और सबसे नीचे अति अल्प वर्षा रहेगी। ठीक है, सबसे नीचे अति अति अल्प वर्षा रहेगी। जैसे मान के चलिए यह मैप आपका हो गया, सपोज दैट मैप हो गया, ऊपर आपका मध्यम वर्षा हो गई, नीचे निम्न वर्षा हो गई और सबसे नीचे यहाँ पर अति अल्प वर्षा हो गई। अब चलते हैं आगे, जो यहाँ पर बेसिक फैक्ट्स है, क्योंकि Allahabad High Court R O R O में फैक्ट्स से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको मिलान वाले क्वेश्चन नहीं यहाँ पर होता है। यूपीपीएससी आरओ और Allahabad High Court आरओ में यही अंतर होता है कि यूपीपीएससी में आपको मिलान वाले क्वेश्चन करने होते हैं, लेकिन Allahabad High Court में ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, यहाँ पर फैक्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला है कि मृदा अपरदन को जलीय एवं वायु अपरदन में वर्गीकृत किया जाता है। प्रदेश में पूर्वी एवं दक्षिणी भाग जलीय अपरदन तथा पश्चिमी भाग वायु अपरदन से प्रभावित होता है। मान के चलिए ये उत्तर प्रदेश है और इसका पूर्वी जो हिस्सा है, ये पूर्वी हिस्सा एवं दक्षिणी भाग, ये दक्षिणी भाग है ना, ये जलीय अपरदन से प्रभावित होता है। किससे? जलीय अपरदन से। और पश्चिमी भाग किससे होता है? तो पश्चिमी भाग वायु अपरदन से। ये आपका हो गया पश्चिमी भाग, ये वायु अपरदन से प्रभावित होता है। इसको इस तरह से समझिए, ये आपका उत्तर प्रदेश हो गया, पूर्वी भाग और दक्षिणी भाग ये जलीय अपरदन से प्रभावित होता है, पश्चिमी भाग वायु अपरदन से प्रभावित होता है। इमेज के माध्यम से पढ़िए, दिमाग में पूरी तरह से सेट रहेगा। अगला क्वेश्चन है, अगला फैक्ट्स है कि प्रदेश का इटावा जिला अवनलिका अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित होता है। यह क्वेश्चन बार बार पूछा गया है। अभी जैसे ही यह कंसेप्चुअल चीज खत्म होगी, बाद में हमने यूपीपीएससी आरओ वगैरह में जो यूपी स्पेशल से क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको एमसीक्यू फॉर्मेट में हम सॉल्व भी करेंगे। तो उत्तर प्रदेश का इटावा जिला अवनलिका अपरदन से सबसे ज्यादा प्रभावित है। अगला है जलीय अपरदन का प्रभाव वायु अपरदन से अधिक प्रभावी होता है, जिसमें परत अपरदन महत्वपूर्ण होती है। नेक्स्ट है किसान की मौत कहा जाता है। अब भैया किसान की मौत किसको कहा जाता है? तो यहाँ पर समतल कहा जाने वाला परत अपरदन समतल खेतों में बहुत सूक्ष्म तरीके से होता है। सपोज दैट यह क्वेश्चन जो है पूछ ले, कहेगा किसको, यानी किस परत अपरदन को समतल खेतों में बहुत सूक्ष्म तरीके से होता है, तो किसान की मौत। किसान की मौत कहा जाने वाला परत अपरदन, यानी परत अपरदन को क्या कहते हैं? किसान की मौत भी कहा जाता है, या समतल खेतों में बहुत सूक्ष्म तरीके से होता है।
अब यहाँ पर मिट्टी दी गई है और इसके स्थानीय नाम दिए गए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। खादर मिट्टी है, इसको क्या बोलते हैं? नवीन मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, दोमट मिट्टी या कछारी मिट्टी। तो कछारी मिट्टी पर आप इसको टिक करिएगा और उसके बाद यहाँ पर जलोढ़ मिट्टी, दोनों इंपॉर्टेंट है। अगला है बांगर मिट्टी। बांगर मिट्टी को क्या बोलते हैं? पुरानी जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं। यानी खादर का मतलब क्या हो गया? नवीन मिट्टी, और बांगर का मतलब पुरानी मिट्टी हो गई। ऊसर भूमि को क्या बोलते हैं? रेह बोलते हैं, बंजर बोलते हैं तथा कल्लर बोलते हैं। बलुई मिट्टी को क्या बोलते हैं? भूड़ बोलते हैं। डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा, भूड़ किस मिट्टी को कहा जाता है? तो भूड़ बलुई मिट्टी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, काली मिट्टी किसको कहते हैं? रेगुर मिट्टी को बार बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसको इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसको करेल मिट्टी भी कहा जाता है, यानी कपास मिट्टी। बुंदेलखंड क्षेत्र की मिट्टियां कौन कौन सी हैं? लाल मिट्टी है, परवा मिट्टी है, माड़ मिट्टी है और राकड़ मिट्टी है। अब यहाँ से हमारा जो कंसेप्चुअल चीज हुआ खत्म हुआ। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं इसको हम कवर कर लेते हैं एग्जाम कैप्सूल से, ठीक है। कह रहा है कि किस मिट्टी की बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रमुखता है? तो बुंदेलखंड क्षेत्र में अभी हमने पढ़ा है कि काली मिट्टी की प्रमुखता है। काली मिट्टी किसके लिए प्रसिद्ध है? कपास की, कपास के लिए। अगला, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो भाबर क्षेत्र में ककरीली या पथरीली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। भाबर क्षेत्र में ककरीली या पथरीली मिट्टी पाई जाती है। अगला है, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? मिर्जापुर और झांसी में पाई जाती है। मिर्जापुर और झांसी में लाल मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट है, लवण प्रभावित मिट्टी मुख्यतः उत्तर प्रदेश के किन मंडलों में पाई जाती है? आगरा एवं अलीगढ़ मंडल में पाई जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला है, उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? यह क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। देखिए यूपीपीएससी आरओ आरओ में पूछा है और यूपीपीसीएस 2014 में पूछा है। तो उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या 9 है। अब एमसीक्यू फॉर्मेट में जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं इसको हम कवर कर लेते हैं। कह रहा है कि निम्न प्रकार के मिट्टी में किस प्रकार की बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रमुखता है? तो अभी हमने पढ़ा है कि बुंदेलखंड क्षेत्र में प्रमुखता किस मिट्टी की है? काली मिट्टी की है, काली कपास की मिट्टी की। अगला क्वेश्चन है, अब इसको जब पीडीएफ आप पढ़ेंगे तो पीडीएफ में बिल्कुल डिस्क्रिप्शन भी दिया है और अच्छे से आपका रिवीजन भी हो जाएगा। इसलिए कह रहे हैं कि आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और टेलीग्राम का लिंक दिया गया, टेलीग्राम लिंक आप ज्वाइन कर लीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप भी। अगला है, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? यहाँ पर कंकरीली एवं पथरीली मिट्टी पाई जाती है। भाबर क्षेत्र में ककरीली और पथरीली मिट्टी पाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में लाल मिट्टी मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? लाल मिट्टी मिर्जापुर एवं झांसी में पाई जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लवण प्रभावित मिट्टी, लवण प्रभावित मिट्टी मुख्यतः उत्तर प्रदेश के किन मंडलों में पाई जाती है? तो यह जो है आगरा एवं अलीगढ़ मंडलों में पाई जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आगरा एवं अलीगढ़ मंडलों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित स्थानों में वर्षा ऋतु कहाँ सबसे अधिक होती है? वर्षा ऋतु गोरखपुर में होती है, सबसे अधिक वर्षा गोरखपुर में होती है, सबसे कम अगर पूछे तो मथुरा में होती है, इस चीज को याद रखिएगा, मथुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर नौ शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है कि मिट्टी जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी है उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाई जाती है? जौनपुर में। यानी मिट्टी जिसमें मुख्य रूप से पोटास की कमी है उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाई जाती है? या जौनपुर जिले में पाई जाती है। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जौनपुर। तो आज का यह रहा वीडियो फ्रेंड्स, और इसमें हमने उत्तर प्रदेश की जलवायु एवं मिट्टी से जितने भी प्रश्न बन सकते हैं और जितने भी प्रश्न बने हैं आज तक, इसको हमने कवर किया। यूपीपीएससी आरओ, यूपीपीसीएस जीएस, मतलब कि जहां भी प्रश्न पूछा है जलवायु एवं मिट्टी से, इसको हमने कवर कर दिया। विश्वास मानिए फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो के एंड तक बने रहते हैं, यानी जब तक यह यूपी स्पेशल कवर होता है तो आपका सत्रह से अट्ठारह क्वेश्चन यहाँ से कंफर्म हो जाएगा। इसका प्लेलिस्ट हमने क्रिएट कर दिया है, आप प्लेलिस्ट में जाकर टॉपिक वाइज दे सकते हैं। तो आज का पहला टॉपिक था जलवायु एवं मिट्टी। तो पहली बार आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Allahabad High Court की तैयारी यहाँ पर बिल्कुल टॉपिक वाइज करवाई जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।